हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड, मैं इस वीडियो के माध्यम से आज आप लोगों को बताने वाला हूं Jharkhand B.Ed entrance exam 2022 में, ठीक है, जो होने वाला है 23 अक्टूबर को, ठीक है, जो अक्टूबर को एग्ज़ाम होने वाला है, इसके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट पेपर लेकर आ चुके हैं हिंदी का, जो कि आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। वीडियो को पूरा देखिएगा, थोड़ा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आप लोग के ज़िंदगी का मतलब सवाल है, समझ सकते हैं। एग्जाम में अगर आपको पास होना है तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम देख सकते हैं Jharkhand B.Ed entrance exam, ठीक है, 2022, जो कि आपका अक्टूबर में होने वाला है, ठीक है, जो कि आपको अक्टूबर में होने वाला है, वो भी 23 तारीख को, ठीक है। वक्त ज़्यादा नहीं है, 3 दिन का वक्त है, चलिए कर लीजिए जो भी है, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है। पहला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है, हिंदी भाषा की बोलियां हैं। तो दोस्तों जो आपका हिंदी भाषा है, इसमें मतलब जो भाषा बोली जाती है वो कितनी भाषा बोली जाती है, तो इसे 18 भाषा बोली जाती है। अगर आप लोगों को कन्फ्यूजन है तो आप लोग देख लीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन दोस्तों कन्फ्यूजन वाला ही क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन को घुमाकर आप लोगों से पूछ सकता है कि हिंदी भाषा में कितनी भा-, भाषा बोली जाती है, तो होगा आपका 18। अगर बोला जाए कि हिंदी भाषा में कितना भाषा होती है तो आपका हो जाएगा 22, ठीक है। दोनों को ही आपको याद करना है, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है, क्या है कि सामाजिक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय है। दोस्तों जो हमारा सामाजिक है, अगर इसको तोड़ेंगे तो आपका क्या आएगा, समाज प्लस में आएगा आपका ईक, ठीक है, ये होता है आपका सामाजिक, ठीक है। जो दोस्तों आप लोग प्रत्यय मतलब समझते हो, प्रत्यय मतलब होता है जो लास्ट में लगता है, ठीक है, जो आपकी लास्ट में लगता है, है ना। तो इसमें लास्ट में कौन लगा, ईक लगा, ये आपका प्रत्यय हो जाएगा, मूल शब्द हो जाएगा समाज। तो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट जवाब है, जो कि देख सकते हैं। प्रश्नों को समझ लीजिए, आपको कोई भी रटने की जरूरत नहीं है। इन प्रश्नों को अच्छे तरीके से देख लीजिए, प्रश्न आने वाला ही है। और ऐसे ही प्रश्न आप लोगों के जो Jharkhand B.Ed entrance exam है, इसमें डायरेक्ट आप लोग को देखने को मिलेगा। उसके बाद आप लोग का प्रश्न है, तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम क्या है। तो तद्भव और तत्सम, इससे मतलब ये क्या है, ये आप लोग का नाम है, ठीक है, इससे आपको टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद प्रश्नों को देखिए क्या है कि तद्भव के पत्रिका के संपादक का नाम क्या है, तो इसका नाम है अखिलेश। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट जवाब है, ठीक है। उसके बाद अगला देखिए, अगला प्रश्न आप लोगों से पूछा गया है कि बारह बरस लोकु कर जीवे अरु तेहर लो जिए सियर, ये जो पंक्ति है किसकी है, ये पंक्ति किसने दिया है, तो ये जो पंक्ति दिया है जगनिक ने दिया है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट जवाब है।
उसके बाद अगला प्रश्न आप लोगों से पूछा गया है, अकाल का पर्यायवाची शब्द है। तो अकाल का पर्यायवाची शब्द कौन है ये आपको बताना है, जो कि आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए इसका आंसर क्या होने वाला है, जिसका जो आंसर होने वाला है दुर्भिक्ष, आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट जवाब है, ठीक है। उसके बाद आगे चलिए, अगला प्रश्न आप लोगों से पूछा गया है कि आकाश का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन नंबर ए है आपका दुर्भिक्ष, बी है आपका अंधियारा, सी है गगन और डी है अक्षत। तो कौन सा होगा? तो फ्रेंड आकाश का पर्यायवाची शब्द होता है गगन, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर गगन भी होता है, ठीक है, मैं जो बता रहा हूँ आप लोग ध्यान दीजिए, गगन भी होता है, नभ भी होता है, ठीक है, बोम भी होता है, ठीक है, दोनों को याद रखना होगा, ठीक है। उसके बाद आपका सात नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन वाक्य में कौन सा वाक्य दोस्तों मिश्रित वाक्य है। तो मिश्रित वाक्य कौन सा है ये आपको बताना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड V V I प्रश्न है। देखिए आप लोगों को यहाँ पर मिश्रित वाक्य है, यहाँ पर आप लोगों को सरल वाक्य भी दे सकता है, ठीक है। तो सरल वाक्य कौन सा होगा, मिश्रित वाक्य कौन सा होगा, याद रखना होगा, है ना। <coughs> तो देखिए आप लोग मिश्रित वाक्य की बात हो रहा है, देखिए इसमें आंसर कौन सा होगा, तो अध्यक्ष पढ़ते हैं कि छात्र, ठीक है, पढ़ते हैं। तो इसमें देखिए सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन आपका सी करेक्ट हो जाएगा, अध्यक्ष देखते हैं कि छात्र पढ़ते हैं, ठीक है। तो अध्यक्ष पढ़ते हैं, ये आपका एक वाक्य हो गया। इधर आपका देखिए ये जो इस प्रकार का सेंटेंस अगर देखने को मिले तो ये आपका होता है मिश्रित वाक्य। अगर सरल वाक्य पूछा जाए तो ऑप्शन नंबर ए देख रहे हैं, अध्यक्ष को सम्मुख छात्र पढ़ते हैं, तो आपका ये करेक्ट होगा अगर सरल वाक्य बोला जाए, ठीक है। अगर सरल वाक्य बोला जाए तो यहाँ पर मिश्रित वाक्य बोला है तो सी करेक्ट होगा। उसके बाद जो आपका लास्ट प्रश्न है, ठीक है, वो ग्रामर प्रश्न का क्या है, ए, क्या यहाँ पर दिए गए हैं, आयात का विलोम शब्द क्या है, तो आयात का विलोम शब्द होता है निर्यात। तो मैंने यहाँ पर आप लोगों को जो इम्पोर्टेंट एंड V V I प्रश्न है जो बार-बार पूछे जाते हैं वैसे प्रश्नों को मैंने अच्छे तरीके से और इजी तरीके से आपका आठ टॉप ट्वेंटी सॉरी आठ आपका क्वेश्चन बताया, जो आपकी एग्जाम में आपको डायरेक्ट आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिए, रट लीजिए हर एक प्रश्न को, इससे बाहर आप लोगों का कुछ भी होने वाला नहीं है। तो अच्छे तरीके से आप लोग पढ़िए, ठीक है। कोई भी दिक्कत होता है तो आप लोग जरूर बोलिएगा, जितना अगर कर लेते हैं तो बहुत अच्छा होगा। और आगे मैं और भी आप लोगों को हेल्प करूंगा अगर आप लोगों का ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता है, ज़्यादा कमेंट आता है तो, ठीक है। तो वीडियो पे कमेंट करिएगा और किस सब्जेक्ट का वीडियो चाहिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।